नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। स्वागत है तमाम दर्शकों का इस खास पेशकश में 2024 का चौकीदार कौन। 2024 के आम चुनाव जारी हैं, तीन चरणों का मतदान हुआ, मतदान हुआ ही था और कुछ ही घंटों बाद उत्तर प्रदेश की पूर्व मुख्यमंत्री और बसपा सुप्रीमो मायावती के बाद मायावती की ओर से कुछ ट्वीट आते हैं जो हर किसी को हैरान कर देते हैं। ट्वीट करते हुए मायावती साफ तौर पर लिखती है कि पार्टी के कोऑर्डिनेटर और मेरे उत्तराधिकारी आकाश आनंद को उनके पद से हटा दिया जाता है और तब तक वे अपने पद से मुक्त रहेंगे जब तक वे पूरी तरीके से राजनीतिक रूप से परिपक्वता उनके अंदर ना आ जाए। यह हवाला देते हुए मायावती ने आकाश आनंद को पार्टी के कोऑर्डिनेटर और साथ में उनके उत्तराधिकारी के तौर पर भी जो एक ऐलान पिछले साल उन्होंने किया था, दोनों जिम्मेदारियों से यहां मुक्त कर दिया है। ऐसे में बड़ा सवाल यह निकल कर आया कि आखिर बीच चुनावों में मायावती ने ऐसा क्यों किया। दरअसल तमाम दर्शकों को बता दें कि आकाश आनंद जिस तरीके से उन्हें पार्टी के उत्तराधिकारी के तौर पर या कहीं कि अपने उत्तराधिकारी के तौर पर मायावती ने 2023 में नियुक्त किया था, लेकिन उससे पहले 2019 में मायावती ने उन्हें बसपा का कोऑर्डिनेटर बनाया था और जिस तरीके से इन आम चुनावों में आकाश आनंद ने बसपा की रैलियां करनी शुरू की तो वो अपने बयानों को लेकर खासा सुर्खियों में रहने लगे। चाहे उनका बयान चंद्रशेखर आजाद को लेकर हो, चाहे उत्तर प्रदेश की योगी सरकार की तुलना तालिबान शासन से करना हो, चाहे बीजेपी नेताओं की तुलना आतंकवादियों से करना हो या अन्य किसी नेता की तुलना अन्य किसी विवादित बयान देकर के करना हो, इस तरह के तमाम बयानों के चलते आकाश आनंद लगातार ही विवादों में घिरते जा रहे थे और इन विवादों का स्तर बढ़ता उससे पहले मायावती ने अपना यहां पर यह कड़ा फैसला सुना दिया। इस बीच अब बसपा को लेकर चर्चा यह भी है कि swami prasad maurya जल्द ही मायावती की इस बसपा का दामन थाम सकते हैं। एक और जहां आकाश आनंद को पार्टी के कोऑर्डिनेटर पद से हटाया गया, दूसरी ओर swami prasad maurya जैसे नेता जिनकी अपने राजनीतिक करियर के लगभग शुरुआती ढाई दशक बसपा के साथ ही बीते हैं, वो यहां पार्टी में वापसी कर सकते हैं। दो कुल मिलाकर कि यहाँ इन दोनों जो यहाँ पर स्थिति मायावती की बसपा को लेकर चल रही है उससे लेकर तमाम सवाल हैं और न्यूज रूम में मेरी मौजूदगी और सभी सवालों के जवाब न्यूज रूम में मौजूद सभी सहयोगियों से जानने की कोशिश करेंगे। अमन जी सबसे पहले हमारे साथ हैं। अमन जी, वाकई में दूसरे चरण का मतदान और फिर तीसरे चरण का मतदान बीते मंगलवार को हुआ ही था और चौंका देने वाले ट्वीट मायावती की ओर से आते हैं कि आकाश आनंद को जब तक उनमें राजनीतिक रूप से परिपक्वता नहीं आ जाती इन पदों से मुक्त किया जाता है उन्हें। तो कुल मिलाकर के बीच चुनावों में ऐसा फैसला लेना, क्या यहाँ पर मायावती को या मायावती ने जिस तरीके से उन्हें जिम्मेदारी देते हुए आगे किया था, क्या आकाश आनंद ने अपने बयानों के चलते मायावती को और ज्यादा बैकफुट पर ला दिया है?
देखिए बिल्कुल, और जिस तरह से आकाश आनंद को लेकर पूरा मामला चल रहा है वो ये बताता है कि देखिए आज़ादी और आवारगी में फ़र्क होता है। आपको अगर आज़ादी मिली है कि आप जाइए रैली में बोलिए, अब bsp को आगे करिए, लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि आप जो है आवारगी का परिचय देंगे, तमाम तरह के बया-, जो बयान हैं वो ऐसे देंगे जो बेहुदा बयान होते हैं, जिसका मेरे ख्याल से जिक्र करना भी ज़रूरी इस समय हो इसलिए नहीं हो जाता है क्योंकि ऐसे शब्दों का प्रयोग उन्होंने किया जो बहुत ज़्यादा कह सकते हैं आपत्तिजनक है। खुद मायावती को भी शायद कहीं से उनका जो बयानबाजी वो पसंद नहीं आई होगी, इसीलिए उन्होंने उनको तुरंत पद से हटाया। और देखिए इस तरह की कदम को उठाना भी अपने आप में बहुत बड़ी कह सकते हैं जिम्मेदारी है कि जहाँ पर आपकी पार्टी का कोई नेता या कोई सदस्य, चाहे वो आपका भतीजा ही क्यों ना हो, अगर इस तरह की अनाप शनाप बयानबाजी करेगा तो उसको भी पद से हटना पड़ेगा। ये मायावती ने कहीं ना कहीं दिखाया। अब जबकि हम दूसरी पार्टियों को देखते हैं, चाहे हम bsp की बात करें जहाँ पर ब्रजभूषण के ऊपर इतने संगीन आरोप लगते हैं, इसके अलावा अनुराग ठाकुर किस तरह की बयानबाजी के प्रयोग करते हैं, उनके ऊपर एक बार भी ऐसा नहीं हुआ कि bsp ने कोई सख्त कदम उठाया हो। तो ये अप, अपने आप में सीख भी देता है कि देखिए आप चाहे नेता कितने बड़े हों, चाहे कितने क्लोज हों, लेकिन अगर आप ऐसी हरकत करेंगे तो उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा। और ये मायावती ने कम से कम दिखाया है कि चाहे उनका भतीजा ही क्यों ना हो, अगर इस तरह की भाषा का प्रयोग करेगा जो न सिर्फ कह सकते हैं संवैधानिक है, बल्कि कह सकते हैं कि सरकार के खिलाफ जो उन्होंने शब्दों का प्रयोग किया है वो कहीं से भी तार्किक तौर पर ठीक या उचित नहीं ठहराए जा सकते। तो ये सब तमाम बातें हैं जो कहीं ना कहीं ये बताता है कि मायावती ने जो फैसला किया है वो अहम फैसला, ज़रूरी फैसला है और पार्टी को आ, मेरे ख्याल में कि पार्टी की छवि को बेहतर करने के लिए या बनाए रखने के लिए उन्होंने इस तरह का फैसला किया है।
बिल्कुल, पार्टी की छवि को बेहतर रखने के लिए, पार्टी की छवि ज्यादा ना गिरे इस तरह के बयानों से, उनसे बचाए रखने के लिए मायावती ने यह फैसला किया। लेकिन इस बीच चर्चा ये भी है कि swami prasad maurya वो आ सकते हैं, वो बसपा में वापसी कर सकते हैं। सवाल यहाँ हमारे सहयोगी नाजमीन से रहेगा। नाजमीन, ढाई दशक swami prasad maurya ने अपनी राजनीति के दिए हैं, अपनी राजनीतिक पारी मायावती और बसपा के साथ रखी है लगभग ढाई दशक तक। ऐसे में अब वापसी की यहाँ पर बात है, अगर swami prasad maurya वाकई में वापसी करते हैं बसपा में, क्या बसपा की जो सियासी जमीन है उसे मजबूत करने में भूमिका अदा कर पाएंगे?
देखिए बिल्कुल, यहाँ, यहाँ samajwadi party का हिस्सा थे, बसपा का भी हिस्सा थे, लेकिन अब जो कयास लगाए जा रहे थे कि samajwadi party से दूर हो गए हैं, अपनी पार्टी का गठन करते हुए नजर आते हैं, rashtriya shoshit samaj party का गठन करते हैं और उसके बाद वो एनडीए के खिलाफ लगातार बोलते हुए नजर आते हैं। यहाँ पर कहीं ना कहीं वो ये दिखाने की कोशिश करते हैं कि वो किसी पार्टी के साथ जुड़ते हुए जरूर नजर आएंगे। तो बहुजन समाज पार्टी की बात करें, मायावती की बात करें, तो जरूर swami prasad maurya हो सकता है कि वो उनके साथ हाथ मिला लें, क्योंकि पल्लवी पटेल की बात करें, samajwadi party का हिस्सा वो भी थी, लेकिन पल्लवी पटेल ने अपना फायदा साधने के लिए असदुद्दीन ओवैसी के साथ हाथ मिला लिया, पीडीए की जगह पीडीएम पर आ गई, तो swami prasad maurya भी ये कदम उठा सकते हैं और मायावती के साथ जा सकते हैं, क्योंकि खुद swami prasad maurya ये कहते हैं कि दलितों, आदिवासियों, पिछड़े वर्गों को लेकर वो सोचते हैं। तभी तो यहाँ पर जब उनकी बेटी यहाँ पर बात करें संघमित्रा मौर्य की बात करें, जब उनका टिकट कटा था, रोती हुई नजर आई थी, तब भी उन्होंने ये कहा था कि वो भारतीय जनता पार्टी के नीतियों के खिलाफ हैं, क्योंकि वो हमेशा से शोषित वर्गों के बारे में नहीं सोचते हैं। वो ये कहते हुए नजर आते हैं कि भारतीय जनता पार्टी लोकतंत्र पर खतरा है, तमाम आरोप उन्होंने लगाए, लेकिन यहाँ पर जो बात की जा रही है swami prasad maurya की, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि वो मायावती से आने वाले वक्त में हाथ मिलाते हुए जरूर नजर आए।
यहाँ पर मायावती से आने वाले वक्त में हाथ मिलाते जरूर नजर आए और कहीं ना कहीं पार्टी को मजबूती प्रदान करी, लेकिन क्या इससे कमजोरी मिलेगी जो फैसला मायावती ने आकाश आनंद को लेकर के किया है? सवाल रहेगा हमारे सहयोगी शालिनी से। बड़ा अहम फैसला यहाँ पर मायावती ने लिया है मंगलवार की रात अचानक से ट्वीट करते हुए। अब जिस तरीके से यहाँ आकाश आनंद को पार्टी के कोऑर्डिनेटर पद से हटाया गया, अपने उत्तराधिकारी के तौर पर उन्हें यहाँ पर घोषणा की थी, यहाँ पर मायावती ने वहां से भी उन्हें मुक्त कर दिया गया है। ऐसे में युवाओं में जो जोश भरने में कामयाब रहे थे आकाश आनंद बसपा की तरफ से, क्या उससे भी अब यहाँ पर भी, बसपा पीछे छूटेगी और बीच चुनावों में जो मजबूती अगर कुछ नजर आ रही थी बसपा, क्या वहां भी अब बसपा कमजोर पड़ जाएगी?
देखिए अक्षय, जिस प्रकार से मायावती ने अपने भतीजे के खिलाफ जाकर ये निर्णय लिया है और दोनों ही पद से कहीं ना कहीं आकाश आनंद को निष्कासित कर दिया है, हटा दिया है, तो ऐसे में हाँ ये कह सकते हैं कि आकाश आनंद कहीं ना कहीं जो युवा पीढ़ी थी उसको बसपा के लिए कहीं ना कहीं तैयार कर रहे थे और कहीं ना कहीं वो एक समर्थन, एक आ, कह सकते हैं कि जो बसपा के समर्थक हैं उनको तैयार कर रहे थे। लेकिन ऐसे में जहां मायावती ने ये निर्णय लिया है और अपने भतीजे को दोनों पदों से हटा दिया है, तो कहीं ना कहीं सवाल खड़े हो जाते हैं कि क्या अब जो समर्थक बसपा के समर्थन में उतर रहे थे आकाश आनंद को लेकर, अब कहीं ना कहीं वो बगावत ना छेड़ दे मायावती को लेकर। अब वहीं अगर बात करें जयंत चौधरी की पार्टी की, तो उनके जो प्रवक्ता हैं उन्होंने लगातार ये उन पर बयान दिया है कि मायावती ने अपने ही भतीजे के खिलाफ बगावत छेड़ दी, अपने ही भतीजी को भतीजे को मैदान से उतार दिया, हटा दिया है। ऐसे में कहीं ना कहीं मायावती बीजेपी का साथ देती नजर आ रही है, क्योंकि वो बीजेपी के खिलाफ बोलते नजर आ रहे थे। अब जिस प्रकार से मायावती ने उन्हें पद से हटाया है तो वो बीजेपी का साथ दे रही हैं और नहीं चाहती हैं कि बीजेपी चुनाव में हारे।
बिल्कुल, यहाँ पर ये बात भी लगातार मायावती को लेकर कही जा रही है कि वो कहीं ना कहीं बीजेपी का साथ दे रहा है। हालांकि एक इंटरव्यू के दौरान आकाश आनंद ने इस बात को सिरे से खारिज किया था, लेकिन ये बात भी कह डाली थी कि जरूरत पड़ने पर चुनावों के बाद किसी के भी साथ हम गठबंधन कर लेंगे, इस पर संकोच नहीं करेंगे। लेकिन अब जिस तरीके से एक तरफ मायावती ने आकाश आनंद को लेकर के ये बड़ा फैसला लिया है, दूसरी ओर swami prasad maurya बसपा की ओर बढ़े आ रहे हैं। मायावती से मुलाकातें हो चुकी है, अंतिम दौर की बात चल रही है और चर्चा यहां पर है कि 14 मई से पहले तक वो बसपा में शामिल हो जाएंगे, क्योंकि महज अब आखिरी चरण का जो मतदान है वहां के लिए ही नामांकन की प्रक्रिया शेष रह गई और वो भी 14 मई तक ही। ऐसे में चर्चा है कि swami prasad maurya बसपा में आते हैं 14 मई से पहले तक, तो 14 मई तक वो किसी एक सीट से नामांकन बसपा की ओर से बढ़ती भरते नजर आए। अब देखना होगा यहां पर कि क्या कुछ इसका असर पड़ता नजर आता है बसपा पर, और अगर यहां पर swami prasad maurya आते हैं, वापसी करते हैं लंबे टाइम बाद बसपा में, क्या वो पार्टी को मजबूती प्रदान करा पाएंगे या फिर नहीं, ये भी बड़ा सवाल रहने वाला है। क्या कुछ इस पर आपकी राय है, कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें SPN9news।